नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सबका स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बिल्ली का घर में आना शुब या अशुब दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं हिंदू धर्म में कई तरह के जानवरों को महत्वपून बताया गया है खास तोर पर गाय, कुट्टा, बिल्ली, कबूतर आदी का उल्लेक आपको कई धार्मिक कहानियों में मिल जाएगा कुछ जानवरों को हिंदू देवी देवता की सवारी भी बताया गया है इन जानवरों से जुड़े शुब और अशुब संकेतों के विशय में भी बहुत सारी बातें प्रचलित हैं विशेश तोर पर बिल्ली को लेकर बहुत सारे मिथक और अंधविश्वास हैं बिल्ली को लेकर अकसर शुब और अशुब जैसे सवाल उठते रहते हैं बता दें की धर्म शास्त्र के अनुसार बिल्ली मा लक्ष्मी की बहन अलक्ष्मी का वाहन है अलक्ष्मी दरिद्रता की देवी मानी जाती है अलक्ष्मी को राहु ग्रह के आधीन माना गया है बिल्ली को पित्रों का रूप भी माना जाता है ऐसे में बिल्ली का घर में आना व्यक्ति के जीवन में त्रिगुन श्राप, अलक्षमी, राहू और पित्रों के तीवर कोप का संकेत देता है बिल्ली को काली शक्ती का प्रतीक भी माना जाता है वास्तु शास्त्र में बिल्लियों को नकारात्मक उर्जा का स्रोत भी कहा गया है लेकिन ऐसा नहीं है बिल्ली से जुड़े सभी संकेट अशुब होते हैं कई ऐसे संकेट भी हैं जो बेहत शुब होते हैं और घर में संपन तालाते हैं बिल्ली के अशुब संकेट नारत पुरान के अनुसार बिल्ली के घर में बार-बार आने को अच्छा नहीं माना गया है शास्त्रों के मुताबिक बिल्ली का घर में रखा दूठ पी जाना या फिर उसमें मुहमार देना धन हानी का संकेत होता है बिल्ली का घर में मल त्याग करना अन्होनी की संभावना को बढ़ाता है लेकिन इसके विपरीत दक्षन की परंपराओं में बिल्ली को शुभ माना गया है दक्षन सभ्यता की और बिल्ली को बुरी शक्तियों से व्यप्ती की रक्षा करने वाला बताया गया है इसके प्रतीक के तौर पर करनाटक के मांडिया जिले से 30 किलोमेटर दूर बेक का लेले गाओं में बिल्ली का एक मंदिर बना हुआ है यहां 1000 वर्षों से भी पहले की एक परंपरा के तौर पर बिल्लियों की पूजा की जाती है यहां बिल्ली को देवी मंगम्मा का अवतार माना जाता है वहीं विदेशों में खास तौर पर चीन और जापान में बिल्ली को शुब प्रतीक माना जाता है फेंगशुई में भी बिल्ली को घर में रखना शुब बताया गया है ऐसा कहा जाता है कि सफेद बिल्ली पालने से आर्थिक स्थितिया सुधर्ती है इसलिए फैंगशुई में विश्वास करने वाले लोग अपने घरों में सफेद बिल्ली को पालते है बिल्ली का रास्ता काटना बिल्ली के रास्ता काटने को भी कई लोग अशुब मानते हैं मगर क्या आपको पता है कि जब बिल्ली बाई से दाई और रास्ता काटती है तब ही अशुब होता है अगर बिल्ली केवल रास्ते में नजर आ जाए या फिर किसी और दिशासे रास्ते को काटती है या फिर आपके पीछे से गुजर जाती है तो यह स्थितिया अशुब नहीं होती है घर में सफेद बिल्ली का आना आंवतार पर ऐसा कम ही होता है, मगर यदि आपके घर में एक्ढम सफेद बिल्ली आती है, तो इसे आप शुब प्रतीक मान सकती हैं क्योंकि सफेद बिल्ली अपने साथ शुब समाचार भी लाती है. सफेद बिल्ली के आगमन से घर की सभी नकारात्मक उर्जाएं भी समाप्थ हो जाती है काली बिल्ली का घर में आना शास्त्रों में काली बिल्ली को बहुत ही अशुभ माना गया है ऐसा कहा गया है कि काली बिल्ली काली शक्तियों का प्रतीक होती है काली बिल्ली मार्ग काट जाए तो अप्शकुन होता है वहीं काली बिल्ली आपसे टक्रा जाए या आप पर हमला करे तो यह व्यक्ति के जीवन में संकट आने का प्रतीक होता है घर में काली बिल्ली का होना भूत प्रेट के होने का संकेत भी माना गया है सपने में बिल्ली देखना शुब या अशुब सपने में बिल्ली दिखना अशुब संकेत है ऐसा माना गया है कि यदी सपने में आपको बिल्ली नजर आती है तो आपको निकट भविश्य में कोई भी बड़ा नुकसान हो सकता है आपको धन हानी हो सकती है आपके खर्चे बढ़ सकते हैं, आपकी या परिवार में किसी की सेहत खराब हो सकती है मगर आप यदि सपने में काली बिल्ली देखते हैं, तो आपको धन लाब होता है हाँ यदि काली बिल्ली आप पर हमला कर रही है, तो यह अशुब संकेत है अगर आप सपने में सफेद बिल्ली देखते हैं, तो यह संकेत है कि जल्दी ही आपका बुरा समय खत्म होने वाला है सुभा सुभा बिल्ली के दर्शन होना सुभा सुभा अगर आपको बिल्ली दिख जाए तो यह संकेत है कि आज आपके घर में कोई महमान आने वाला है या फिर आप किसी मित्र से मिलने वाले हैं अगर किसी विद्यार्थी को सुभसुभ बिल्ली नजर आ जाए, वो उसे अध्ययन या फिर किसी प्रतियोगिता में सफलता प्राप्थ होती है घर में बिल्ली के बच्चे पैदा होना अगर आपके घर में बिल्ली ने बच्चे दिये हैं, तो यह संकेत है कि जल्द ही आपके घर में कोई शुभ काम होने वाला है या शुभ समाचार आने वाला है इस बात का ध्यान रखें कि बिल्ली के बच्चों को हाथ न लगाएं और नहीं उन्हें कोई हानी पहुचाएं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें धन्यवाद